फ्रेंड्स, मैं हूँ सरस्वती और सरस्वती के Saras Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज बहुत न्यू और अच्छी सी रेसिपी लेके आई हूँ, जो मैं बनाऊँगी खीर। और पता है आप लोगों को मैं किससे बनाने वाली हूँ? आज की खीर बनाऊँगी मैं खरबूजा से। तो खरबूज का खीर बहुत टेस्टी बनता है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ आज शेयर कर रही हूँ। और खाने में बहुत टेस्टी होता है, आप इसे व्रत में भी खा सकते हो, वैसे भी खा सकते हो। तो इसके लिए हम ले रहे हैं तरबूज। तो ये हमारा मतलब लगभग ये 800 ग्राम का खरबूज है। और इसे हम क्या करेंगे, आधे से इस तरह से कट कर देंगे। इसे काटना वगैरह बहुत आसान होता है और बहुत पतले इसके छिलके होते हैं। तो इस तरह से मैं आधे से इसको काट दी हूँ। अब इसको एक चम्मच के मदद से इसका बीज मैं निकाल दूँगी। बीज निकालना भी बहुत आसान होता है फ्रेंड्स, और इसका बीज कभी हमें फेंकना नहीं चाहिए, इसे साफ़ करके हमें रख लेना चाहिए। बहुत सारे चीज़ों में हमें काम आते हैं और बहुत फ़ायदेमंद भी होते हैं। तो लास्ट बाद में मैं इसके वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और इसका क्या करेंगे, इसका छिलका उतार देंगे। तो इसके छिलके उतारने बिल्कुल आसान होते हैं क्योंकि ये बहुत पतले छिलके हैं। और पता है जब ज़्यादा पके हुआ तरबूज खरबूज हमारा रहता है तो ये छिलके भी बहुत पतले हो जाते हैं। अब इसे हम छिलके उतार दिए, अब छोटे-छोटे टुकड़े में हम इसे काट देंगे। तो इस तरह से हम इसका कटिंग कर देंगे। छोटे-छोटे टुकड़े हमें काटने हैं, बड़े नहीं करने हैं, क्योंकि हम बड़े करेंगे तो थोड़ा सा सॉफ्ट होने में समय लगाएंगे ये। तो बिल्कुल सॉफ्ट छोटे-छोटे हम इसे कट कर रहे हैं। और इधर मैंने एक किलो दूध रख दिया है, तो बना रहे हैं मिट्टी के बर्तन में, तो बहुत अच्छे टेस्ट आते हैं। इधर गैस पे हमने पैन चढ़ा दिया है, इसमें आधा चम्मच घी डाल के और ये लगभग 20 ग्राम हमारा ये मखाना है, इसे हम भून लेंगे। इसे भूनना बहुत आसान होता है और भूनने से बहुत क्रिस्पी बन जाते हैं और बहुत अच्छे लगते हैं। और मखाने तो वैसे भी बहुत फ़ायदेमंद होते हैं फ्रेंड्स। तो इसे निकाल देंगे ठंडा होने के लिए। सेम पैन में हम डाल देंगे आधा चम्मच घी और साथ में जो हमने तर अपना खरबूज काट के रखा है ना, ये भी हम इसमें डाल देंगे। इसका बहुत अच्छा सा पल्प बन के तैयार करेंगे, बना के तैयार करेंगे, ठीक है। और इस तरह से इसे हम चलाते हुए इसका पल्प बना के तैयार करते हैं। और ये साइड में बनता रहेगा। उससे पहले हम अपना क्या करेंगे, जो मखाना हमने रखा है वो उनके ठंडा होने के लिए, ये भी ठंडा हो गया होगा, तो अब हम उसको भी देख लेते हैं। और ये हमारा पल्प तो बिल्कुल रेडी हो रहा है और ये बहुत फटाफट बन जाता है। तो मखाने को हम पीस लेते हैं। तो आपको पीस के हम दिखाते हैं कि मतलब किस फॉर्म में हमें इसे पीसना था। तो ये देखिए, पीस के हमारा मखाना बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हम इसे क्या करेंगे, इस तरह से दिखा रहे जैसे पतले फॉर्म में है, जैसे सूजी होता है ना, इस तरह से हम इसे कर दिया। और ये पल्प भी हमारा हो चुका है। अब हम इसे क्या करेंगे, गैस बंद कर देंगे और क्या कर सकते हैं। और इधर दूध भी हमारा अच्छे से उबल रहा है और बहुत गाढ़े हो रहे हैं। मिट्टी के बर्तन का स्वाद ही अलग होता है, इसलिए मैं बना रही हूँ। और इसमें भी जो हमने मखाना पीस रखा है ये भी डाल दिए हैं। इसे डालते ही दूध में एक अलग गाढ़ापन आ जाता है। आप चाहो तो इसमें बादाम भी पीस के डाल सकते हो, काजू भी डाल सकते हो, मतलब ये डालने का कोई वो नहीं है कि मतलब आप क्या डाल सकते हो, बट मैं तो सिर्फ मखाना डाल रही हूँ, ठीक है। अब डाल देंगे इसमें जो हमने खरबूजा का पल्प बना के रखा था, ये डाल देते हैं। और इसका जब हम पल्प बनाते हैं ना तो इसका खरबूजे का स्वाद जो है अलग हो जाता है बिल्कुल, तो ये बहुत टेस्टी बन जाते हैं। अब इसे हम कंटिन्यू चलाते हुए पकाएंगे क्योंकि बार-बार ये नीचे बैठता है, हमें जलाना नहीं है। और चीनी हम डाल रहे हैं, लगभग ये दो चम्मच चीनी है, मतलब अगर हम कप से नापें तो ये चौथाई कप से भी कम है। और काजू बादाम और थोड़ा सा ये नारियल हम डालेंगे इसमें, तो ये थोड़ा अच्छा और फ्लेवर, ये नारियल वाला है, नारियल है ना, इसका स्वाद थोड़ा अलग होता है। तो नारियल मैं थोड़ी सी ही डाल रही हूँ, बट डाली हूँ। थोड़ी सी डाल देंगे इलायची पाउडर। आप काजू बादाम स्किप करना चाहते हो तो मत डालिए, कोई दिक्कत नहीं है इससे, लेकिन हाँ इलायची पाउडर से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, ज़रूर डालिएगा। अब देखिए बिल्कुल हमारे खीर का स्वाद जो मतलब कलर है वो भी चेंज हो गया है और कितने अच्छे से गाढ़े फॉर्म में आ गया है। तो देखने में बहुत प्यारे लग रहे हैं फ्रेंड्स, खाने में भी अच्छे लगेंगे। थोड़ा सा खरबूज हम छोटे-छोटे स्लाइस में काट के रखे थे, ये भी हम इसमें लास्ट में डाल रहे हैं। भाई दिखना भी चाहिए कि हाँ ये खरबूज है और खाने में भी आना चाहिए मुंह में कि हाँ भाई खरबूज खा रहे हैं। तो ये खर ठंडी होने तक छोड़ दिए थे हम दो घंटे, और ये देखिए दो घंटे बाद कितने अच्छे से ये जम चुकी है। थोड़ा सा इसे सजा देंगे हम बादाम के कतरन से और साथ में थोड़ा सा पिस्ता। पिस्ता से बहुत सुंदर दिखता है, हरा हरा था पिस्ता रहता है ना, तो बहुत प्यारा दिखता है। इसे ज़रूर सजाइएगा और बगैर सजे तो कोई भी चीज़ अच्छे नहीं लगते हैं, ज़रूर मतलब ट्राई कीजिएगा सजा वजा के। और ये देखिए बिल्कुल बनके हमारी खीर तैयार है फ्रेंड्स। अब मैं आपको सर्व करके दिखा देती हूँ कि मतलब किस बर्तन में हम इसे अगर परोसेंगे तो हमें ज़्यादा स्वाद मिलेगा। तो ये मिट्टी का बर्तन मैं ले रही हूँ, इसमें आपको परोस के दिखाऊंगी, I mean सर्व करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए है ना प्यारा सा दिख रहा है। और इसी में भी मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा काजू और पिस्ता सा भी, बादाम पिस्ता का कतरन डाल दूँगी, ऊपर से सजा दूँगी। और ये देखिए कितने अच्छे से हमारा तैयार हो चुका है। अब हम एक लेंगे कांच का बाउल तो उसमें भी हम आपको परोस के दिखा देते हैं कि मतलब उसमें कैसा दिखेगा ये। तो हर चीज़ फ्रेंड्स खाने पीने का तो चीज़ें वही होते हैं, बट जो हम आपको मतलब कैसे आपके सामने पेश करते हैं वो ज़्यादा डिपेंड करता है। तो आप इस तरह से आप मतलब जो आपको बेटर लगे, जो आपके पास है उसमें आप इस तरह कर सकते हो, इसलिए मैं आपके सामने हर तरह के दे रही हूँ। तो ये देखिए इसमें भी मैं थोड़ा सा सजा दूँगी। फ्रेंड्स आज की ये रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक करना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, अपने दोस्तों में शेयर करना और कमेंट करके हमें ज़रूर बताना कि आप खरबूजा का खीर कब बना रहे हो और बनाए थे तो कैसा बना था, ये जानना मेरे।